Polygraph test का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Polygraph test जो है वो एक ऐसा टेस्ट होता है जिसके ज़रिए ये पता लगाने की कोशिश की जाती है कि सामने वाला झूठ बोल रहा है या सच बोल रहा है। यानी कि ये एक तरीके का लाई डिटेक्टर टेस्ट होता है जो किसी भी व्यक्ति का जो हार्ट रेट है, यानी कि दिल कितनी तेज़ी से धड़क रहा है, ब्लड प्रेशर क्या है, उसकी सांसों की गति कैसी है, स्किन की कंडक्टिविटी कैसी है, यानी कि हमारा शरीर जो है अलग-अलग तरीके से रिस्पॉन्स करता है जब हम सच बोलते हैं या झूठ बोलते हैं, तो अलग-अलग तरीके के संकेत हमारे ब्लड प्रेशर में, हमारी सांसों में, हार्ट रेट में या स्किन की जो कंडक्टिविटी होती है वो चेंज होती है झूठ और सच के हिसाब से। तो वही मेजर करके जब किसी व्यक्ति का टेस्ट किया जाता है तो उसको Polygraph test कहते हैं। हालांकि इस टेस्ट को ज़्यादा वैलिड नहीं माना जाता है क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो अपने इन शारीरिक लक्षणों पर काबू पा लेते हैं, यानी कि वो झूठ को इतनी सफाई से, इतने सच की तरह बोलते हैं कि उनका ना तो ब्लड प्रेशर ऊपर नीचे होता है, ना ही हार्ट रेट ऊपर नीचे होता है। यानी कि कोई भी व्यक्ति अगर अच्छा मेडिटेटर है या बहुत अधिक प्रैक्टिस कर सकता है इन सब चीज़ों की झूठ बोलने की, तो उसके बाद वो Polygraph test को आसानी से बाईपास कर सकता है, यानी कि मशीनों को उसका झूठ और सच पकड़ने में दिक्कत आ सकती है। तो इसलिए इसकी जो एक्यूरेसी है वो ज़्यादा रिलायबल नहीं मानी जाती है। बहुत सारे लोग इस टेस्ट को जो है ज़्यादा रिलायबल नहीं मानते हैं। तो इसमें मशीनों का इस्तेमाल किया जाता है और व्यक्ति का जो शरीर में जो एक्टिविटीज़ होती हैं उनको नोटिस करके, उनको नोट करके ये चेक करने की कोशिश की जाती है कि सामने वाला झूठ बोल रहा है या सच बोल रहा है। तो, तो इस टेस्ट को Polygraph test कहते हैं।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।